वेलकम टो इस शानी वीडियोज भागे लक्षमी के आने वाले एपिसोड में अब यहाँ पर लक्षमी मिलने जाने वाली है रिशी से कि आखिर में मिलने के बाद में उसे पता चलेगा कि आखिर में यहाँ पर किस वज़े से मना कर रहा है शादी करने से मलिश्का, Sihr, Rishi और आखिर में यहाँ पर जो इस ने सुना, क्या वो सच है? क्या यहाँ पर लक्षमी पोँच पाईगी, Rishi से? क्या यहाँ पर लक्षमी के सामने आ पाईगी, Rishi की सच्चा है? या फिर यहाँ पर अब बनाए गए प्लैन के तहट पूरी तरह से मलिश्का और सोनल कामयाब हो जाएंगे और भी बहुत कुछ खास दिखाया जाने वाला है आने वाले एपिसोड में लक्ष्मी योपर दबाव डाला जाएगा एक बार फिर से शादी करने का लेकिन क्या यहाँ पर लक्ष्मी कामयाब होते हुए नजर आएगी या फिर यहाँ पर लक्ष्मी अप पूरी तरह से अपने और रिशी के बीच में दरार लाकर खड़ी कर देगी कैसे और क्या दिखा जाएगा खास बताते हैं सारी बाते के करके इस वीडियो के अंदर उन से भी बातों बताने से पहले आप सब एक लाइक जरूर कर दीजेगा आने वाले एपिस्ओड में आप सब को देखने को मिलेगा कि अब यहाँ पर लक्ष्मी के पास में सोनल पहुंसती है सोनल उसे बोलते वे नजराती है कि आखिर में तुम्हें लक्ष्मी अब जाकर रिशी को समझाना पड़ेगा रिशी को अपने यहाँ पर दिल से निकालने की बात कहनी बड़ेगी जिसके बाद में वो यहाँ पर मलिशका की पूरी तरह से बात मान कर उसे शादी कर सके और आने वाले एपिसूड में यहाँ पर आपको ऐसा होते हुए देखने को मिलने भी वाला है क्योंकि अब सोनल की बात लक्षमी नहीं डालने वाली उसने कुछ ऐसा देख लिया है जो कि यहाँ पर उसे देखना नहीं चाहिए था और उसके साथ साथ उसके सामने यहाँ पर एक ऐसा कनफेशन भी आ चुका है जहाँ पर किसी और इंसान की तरफ से रिशी की आवाज निकलवा कर यहाँ पर मलिशका ने लक्षमी को यहाँ पर पूरी तरह से कनफ्यूस कर दिया है इसी बात को लेकर लक्षमी अब जाने वाली है रिशी के पास में लेकिन उससे पहले यहाँ पर रानो अब एक सबसे बड़ा यहाँ पर प्लैन बना कर पूरी तरह से अपने प्लैन को एक्जेक्यूट करेगी कि आखिर में लक्षमी को बहुत दिन तक घर पे ने बैठा के रस्कते तो इसकी शादी करवानी पड़ेगी जिसके बाद में अब शादी करने पड़ेगी हमारा कोई रिष्टा नहीं है जिसके बाद में हाँ पर रिष्टी को फैसला करना पड़ेगा वैसे कैसे लिए आपको वीडियो कमेंट करके जोड़ेगा